Hit and Trial Method या फिर कहें Balancing देखें, Chemical Equations जो होते हैं, हम उनकी Balancing करते हैं तो ये जो Topic है, इसमें हम Hit and Trial Method के यूज़ करके Balancing करेंगे ये क्या होते हैं? देखें, सबसे पहले हम ये करेंगे, कि Balancing Equation क्या होती है? वो equation जो Number of Atoms, Reactant पे और Product पे Equal होते हैं वो एक balance equation होती है अब एक method होता है जो की है hit and trial method इस method का use करके हम अपनी equations को balance कर सकते हैं कैसे वो हम देख लेते हैं हमने एक equation ली है Fe क्या होता है iron जब H2O के साथ react करता है यहीं water के साथ react करता है तो Fe3O4 iron oxide बनाएगा ठीक है और H2 gas produce करेगा अब हमने दिये देखना है कि क्या यह equation balance है ठीक है और इसको balance करेंगे अगर वोई balance नहीं है तो तो सबसे पहले हमारा first chart की हमने एक elements लेना है कि हमारे जो first step में कितने elements present है Fe, H, O three elements present है और अब देखने है iron के हमारे पास element कितने है और number of atom जो है left hand side reactant पे कितने है और right hand side यानि product पे कितने है iron जो है reactant पे 1 है यानि कि 1 जबकि product पे 3 है Fe 3 है तो 3 ठीक है अब देखते है next next hydrogen H2 है reactant पे product पे 2 है तो reactant पे 2 product पे 2 next oxygen reactant पे 1 है जबकि product पे 4 है तो यह एक unbalance equation है अब हमने इस equation को balance करना है तो इस equation को balance करने के लिए हम hit and trial method का use करते हैं ये जो method है, अब ये हमारा first step था हमने ये देख लिया कि हमारी equation balance है या unbalance है ये equation एक unbalance equation है अब हमें क्या करना है step 2 follow करना है हम one by one हर एक element को balance करेंगे सबसे पहले हम oxygen को balance करेंगे क्योंकि यह जो oxygen है number of सबसे जादा number of atoms इसके हैं इसी वज़ा से तो इनिशल स्टेट में सबसे जो अब जो इनिशल स्टेट है तो रियक्टेंट पे जो oxygen है वो 1 है जबकि product पे 4 है अब हमें क्या करना है रियक्टेंट पे अगर 4 से multiply कर देंगे तो oxygen 4 हो जाएंगे और यहां हमें पे एज़्डो गोंु साथ 4 से multiply करना है देखिए हम इस से multiply करना है उसके पैर में नहीं लगाना उसके multiply करना है तो हमारे पास यह यहां सी यह equation आप ऑज आजाएगी यहां पर 4 से multiply करेंगे तो accessκιंण यहां पर Pacific Program सबस्कारूल भी there была даже अब हम Hydrosion को balance करेंगी Hydrosin को balance कर लेगे Hydrosin कितने है Initial state कितनी है Hydrosin 8 है 4 2 जा 8 8 Hydrosin यहाँ पर 2 है तो यहाँ पर हम 4 से multiply करेंगे ठीक है ना Initial state यानि कि 4 से multiply करेंगे तो यहाँ पर 4 लगाएंगे यानि कि 4 4 2 जा 8 हो जाएंगे तो फिर Fe 4H2 Fe 3O4 प्लस 4H2 यानि कि Hydrosin भी हमारे balance हो गए अब next रहा गया है हमारे पास क्या सिर्फ iron यानि कि Fe को हमने balance करना है अब हमारा fourth step है हमने iron को balance करना है iron के यहाँ पर initial state में 1 है और product पर 3 है 1 और 3 अगर हम यहाँ पर 3 से multiply करेंगे तो यह भी 3 हो जाएंगे और यह भी 3 हो जाएंगे यानि कि reactant पे हमने iron को 3 से multiply करना है तो हमने क्या कर दिया यहाँ पर 3 Fe plus 4H2O और Fe3O4 plus 4H2 equation आ जाएगी अब देखिए अब यह equation जो है यह balance equation है लेकिन हमने क्या है चक करना है कि क्या यह equation balance है तो हम step 5 को follow करेंगे अपने number of elements लिखेंगे Fe reactant पे कितने है 3 product पे भी 3 अब देखते हैं hydrogen reactant पे 8 है product पे भी 8 है next है oxygen reactant पे 4 है और product पे भी 4 है तो यह जो है अब यह equation एक balance equation हुई है ठीक है ना यानिकि 3388 और 44 अब यह equation एक balance equation हुई है इस equation को हम hit and trial method बोलते हैं अब देखिए यह हमारे पास equation है balance equation iron के Fe के 33 H के 88 oxygen के 44 तो यह balance equation है थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो और ज्यादा updating videos के लिए आप हमारे channel learn and grow पर हमें subscribe कर सकते हैं थैंक यू फॉर।